हेलो एंड नमस्कार, मैं अनु दीवान, स्वागत है आपका ई विद्या चैनल नंबर फाइव पर और आप देख रहे हैं NCERT official YouTube channel. आज का हमारा ये सत्र है उर्दू की कक्षा पाँच के लिए, जिसमें हम पढ़ेंगे bibi fatima के बारे में। ये एक मजनून है जिसके लिए हमें पढ़ाने के लिए, हमें बताने के लिए हमारे साथ हमारे स्टूडियो में मौजूद है हमारे expert doctor Rizwanul Haq, assistant professor NCERT से। Hello sir, very good afternoon.
Hello, आदाब।
आदाब। तो सर हमारे साथ जुड़े हुए हैं और साथ ही बच्चों और हमारे जितने भी पेरेंट्स हमारे साथ इस चैनल को देख रहे हैं उनके लिए सूचना कि अगर आपको इस बारे में आज के सत्र को लेकर कोई भी सूचना लेनी हो या कोई भी क्वेरी हो तो आप हमें कॉल कर सकते हैं double eight double zero double four zero double five nine पर, या फिर आप हमें ईमेल कर सकते हैं D T H dot class five at C I E T dot N I C dot in. But before going to the session, let me just announce you about the G20. We are proud that India assumed the G20 presidency for the first time in the country in 2023. A nation deeply committed for democracy and multilateralism, India's G20 presidency would be a watershed moment in the history as it seeks to play an important role by finding pragmatic global solutions and in doing so manifest the true spirit of Vasudhaiva Kutumbakam, that is, the world is one family. तो सर आज का हम अपना सत्र शुरू करते हैं bibi fatima।
जी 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 जी
आ, स, सबसे पहले तो ये बता दें कि हम इस सेशन में जानेंगे कि कौन थी bibi fatima, क्यों इनको जाना जाता है और जो इनके बारे में हम क्या पढ़ने लगे हैं आज, ये सर आ, आज आप हमें सारा पढ़ाएंगे।
जी बिल्कुल जी बिल्कुल जी।
तो सर शुरू करते हैं।
तो नाज़रीन, आज का सबक है bibi fatima। आप लोग शायद जानते होंगे bibi fatima आ, हमारे पैगंबर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे छोटी बेटी थी। तो उन्हीं के बारे में आज जानेंगे। और आपको ये भी ध्यान रखना होगा, ये वाक़या अब से तकरीबन 1400 साल पहले का है। तो एक ये भी होगा कि हम 14 साल पहले, 1400 साल पहले ज़िंदगी कैसी होती थी, किस तरह की मुश्किलात होते थे, कैसे हालात होते थे, उनके बारे में भी थोड़ा जान पाएंगे। तो सबसे पहले हम सबक पढ़ लेते हैं, उसके बाद में दूसरी बातें करेंगे। bibi fatima हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे छोटी बेटी थी। उनकी वालिदा का नाम हज़रत खदीजा था। bibi fatima नेक इबादत गुज़ार और बहुत मेहनती ख़ातून थीं।
वो दिन और रात के ज़्यादातर हिस्सों में अल्लाह ताला की इबादत किया करती थी। उन्होंने बहुत सादा ज़िंदगी गुजारी और हर हाल में अल्लाह का शुक्र अदा किया। bibi fatima की ज़िंदगी दुनिया की तमाम औरतों के लिए बेहतरीन नमूना है। हज़रत मोहम्मद अपनी बेटी से बहुत प्यार करते थे। आपने एक मर्तबा फरमाया कि फ़ातिमा जन्नत की औरतों की सरदार हैं। हज़रत मोहम्मद जब भी किसी सफ़र से वापस आते तो पहले मस्जिद में दो रकात नमाज नफल अदा करते और फिर bibi fatima के घर जाते। bibi fatima जब भी आपसे मिलने आती तो हुज़ूर अपनी चादर बिछाकर उन्हें अपने पास बिठा लेते। bibi fatima की शादी हज़रत अली से हुई थी। उनके बच्चों में हज़रत हसन, हज़रत हुसैन और हज़रत ज़ैनब बहुत मशहूर हैं। bibi fatima अपने शौहर और बच्चों की खिदमत के साथ साथ घर के तमाम काम भी ख़ुद किया करती थीं, जैसे खाना पकाना, बर्तन साफ़ करना, झाड़ू देना, गल्ला साफ़ करना और आटा पीसना। बहुत ज़्यादा मेहनत करने की वजह से आपके हाथों में गट्टे पड़ गए थे। एक मर्तबा bibi fatima अपने वास्ते एक खिदमतगार तलब करने के लिए हुज़ूर के पास गईं। उस वक्त आप सहाबियों के साथ बैठे थे। bibi fatima शर्म और लिहाज की वजह से हुज़ूर से कुछ नहीं मांग सकी और वापस घर चली आईं। बाद में आप ख़ुद bibi fatima के घर तशरीफ़ लाए और उनसे आने की वजह पूछी। bibi fatima खामोश रहीं। हज़रत अली ने खिदमतगार तलब करने वाली बात बताई तो आपने अपनी चहेती बेटी से फरमाया, बेटी सब्र करो, रात को सोने से पहले सुबहान अल्लाह तैंतीस बार, अल्हम्दुलिल्लाह तैंतीस बार और अल्लाह अकबर चौंतीस बार पढ़ लिया करो। ये तुम्हारे लिए एक मुलाजिम की खिदमत से बेहतर होगा। bibi fatima ने जवाब दिया, मैं अल्लाह और उसके रसूल की रज़ा में खुश हूँ। bibi fatima ने कभी दौलत की ख्वाहिश नहीं की। घर में खाना न होता तो वो फाका कर लेती और किसी को खबर तक न होती। इसके बावजूद जब भी मौका मिलता वो गरीबों की मदद करती थीं। कई बार ऐसा हुआ कि वो और उनके बच्चे फाक़े से हैं, खाने का सामान मुहैया हुआ, लेकिन उसी वक्त किसी साइल ने सदा दी। bibi fatima ने खाना साइल को दे दिया और ख़ुद उनके यहाँ फाका ही रहा।
bibi fatima औरतों को ईमानदारी, खिदमत गुजारी, मोहब्बत भरे बर्ताव की तालीम दिया करती थी। उन्होंने अपने ईसार और अखलाक से लोगों के दिलों को मोह लिया था और सब उनकी इज़्ज़त करते थे। bibi fatima की ज़िंदगी से नसीहत मिलती है कि हमें सब्र से काम लेना चाहिए, अपने घर वालों और पड़ोसियों की खिदमत करनी चाहिए, मेहनत से जी नहीं घबराना चाहिए, मुसीबत और फाक़े में भी खुदा का शुक्र अदा करना चाहिए। तो हमने अभी ये अभी मज़मून पढ़ा bibi fatima, तो इससे हमें उनकी ज़िंदगी के बारे में, जैसा कि हमने अभी पहले ज़िक्र किया कि वो हमारे पैगम्बर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी थी और उनको बहुत प्यारी थी, लेकिन इसके बावजूद उनकी बेटी ने अपनी पूरी ज़िंदगी बहुत सब्र और तहम्मुल से काम लिया, बहुत आम औरत की तरह ज़िंदगी गुजारी, कभी कुछ ख़ास नहीं चाहा कि हमें कोई ख़ास सहूलत मिल जाए। तो और दूसरों की खिदमत उनकी ज़िंदगी का बहुत बड़ा सरमाया था। तो ये सब खूबियाँ ऐसी थीं जिनके लिए ये bibi fatima जानी जाती हैं। अब हम कुछ जो ऐसे लफ्ज़ आए हैं जो थोड़े हो सकता है कुछ लोगों के लिए नए हों, ना मानी जानते हों, तो उन पर थोड़ा बात कर लेते हैं। पहले पहला लफ्ज़ है इबादत गुज़ार। इबादत गुज़ार कहते हैं इबादत करने वाला या करने वाली उसको कहते हैं, यानी पूजा पाठ करने वाला। एक लफ्ज़ आया है गल्ला, इसके मानी है अनाज। एक लफ्ज़ है खिदमतगार, यानी दूसरों की खिदमत करने वाला, खादिम भी इसको कहते हैं। एक लफ्ज़ आया है सहाबी। सहाबी के मानी हैं जो हमारे पैगम्बर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथी थे, उनको सहाबी बोलते हैं। एक लफ्ज़ आया है रज़ा। रज़ा कहते हैं खुशी को। एक लफ्ज़ आया है मुहैया। मुहैया मतलब तैयार होता है या मौजूद। एक लफ्ज़ आया है साइल। साइल कहते हैं जैसे इस सबक में आया है कि जब भी कोई मांगने वाला आता था तो उसको साइल कहते हैं। मांगने वाला इसलिए अच्छा नहीं लगता है, साइल बुनियादी तौर पर सवाल से बना है, हाँ? तो किसी को कहते हैं अगर कि मांगने वाला है तो उसको भी अच्छा नहीं लगता है, उसके जो खुददारी होती है उसको नुकसान पहुंचता है, तो उसको साइल कहते हैं, सवाल करने वाला, मांगने वाला। एक लफ्ज़ आया है सदा। सदा यानी आवाज़, पुकार को कहते हैं। और फाका करना, तो भूखा रहना जो है फाका करना कहलाता है। ईसार मतलब कुर्बानी, दूसरों के लिए अपने फ़ायदे को छोड़ देना।
इसी तरह है विसाल। विसाल कहते हैं इंतकाल को, खुदा से जा मिलना। ये ख़ास तौर से जब कोई बड़ी शख्सियत का इंतकाल होता है तो उसके इंतकाल को या उसकी मौत को विसाल बोलते हैं। विसाल से मतलब ये है कि खुदा से जा मिलना। विसाल के लफ्ज़ी मानी होते हैं कि मिलना के, तो यहाँ मुराद है खुदा से जाके मिलना। तो ज़ाहिर है वो मौत के बाद ही होता है विसाल। और एक लफ्ज़ आया है दिल को मोह लेना, ये मुहावरा है, रोज़मर्रा है, इसके मानी है दिल जीत लेना। अब इस सबक में एक गौर करने की बात है, वो ये है कि मेहनत करने वालों से अल्लाह और उसके रसूल खुश होते हैं। हमें भी मेहनत से जी नहीं चुराना चाहिए। ये बात इस सबक से सीखी जा सकती है। एक और है, विसाल के माने हैं मिलना। जिन लोगों को मजहबी एतबार से बुज़ुर्ग माना जाता है या अज़ीम शख्सियत माना जाता है, उनकी दुनिया से रुखसत के लिए एहतराम के तौर पर इंतकाल के बजाय विसाल का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है, यानी खुदा से जा मिलना। अब कुछ सवाल हैं इससे मुतालिक, बच्चे कोशिश करें तो मेरा ख्याल है दे सकते हैं इनके जवाब, अगर गौर से सुन रहे होंगे। वो सवाल हैं तो सुनिए बच्चों, bibi fatima की वालिदा का नाम क्या था? ये पहला सवाल है। फिर दूसरा सवाल है, bibi fatima के शौहर और उनके बच्चों के नाम बताइए। तीसरा सवाल है, bibi fatima अपने घर के क्या-क्या काम करती थीं? चौथा सवाल है, हज़रत मोहम्मद ने अपनी बेटी को खिदमतगार के पालने से ज़्यादा बेहतर क्या बात बताई? और एक और सवाल है, bibi fatima औरतों को क्या तालीम दिया करती थीं? और आखिरी सवाल है, bibi fatima की ज़िंदगी से हमें क्या नसीहत मिलती है? तो ये सवाल हैं जो जवाब अगर बच्चे एक बार इसको पढ़ेंगे या सुन रहे होंगे तो बहुत आसानी से दे सकते हैं। शुरू के दो सवाल तो हैं, वो तो bibi fatima के ख़ानदान से, उनके परिवार से मुतालिक हैं, उनकी वालदा का नाम और उनके बच्चों के नाम। ज़ाहिर है इस सबक में वो आए हैं तो मैं ख़ुद से नहीं बताऊंगा, बच्चों को ख़ुद तलाश करने चाहिए।
इसी बहा इसी तरीके से वो एक बार फिर से bibi fatima के बारे में पढ़ेंगे।
<laughs> हाँ हाँ। जी जी। और इसके बाद जो सवाल है, bibi fatima अपने घर के क्या-क्या काम करती थीं, तो ये भी कई बार जिक्र आया है कि वो क्या-क्या करती थी, आप भी मालूम है?
बिल्कुल। इससे बच्चों को उनकी शख्सियत के बारे में भी पता चलेगा कि जो कहानी जो 1400 साल पहले थी और अगर हम उसको आज पढ़ रहे हैं उनके बारे में तो उनसे क्या सीख रहे हैं, ये भी बच्चे इससे जान पाएंगे।
बिल बिल्कुल। हम्म हम्म हम्म। हाँ हाँ। तो हाँ, बिल्कुल आज से उस माहौल को जोड़ भी सकते हैं और इसके ज़रिए हम माजी में ख़ास तौर से अगर बात इतनी पुरानी है, चौदह सौ साल पुरानी, तो उस वक्त की ज़िंदगी कैसी होती थी, कैसे जैसे आजकल है, इसमें एक ज़िक्र आया है आटा पीसने का।
बिल्कुल। हम्म।
तो उस वक्त ज़्यादातर गेहूं को जो पीसा जाता था चक्की से, और चक्की चलाना बहुत मुश्किल काम होता है।
बिल्कुल।
वो पत्थर की सिल होती थी बड़ी बड़ी और हाथ से इस तरह से चलाते थे।
बिल्कुल।
तो आज तो मुश्किल है कि हम अगर दो चार बार भी चला लें तो बहुत मुश्किल हो जाती है। और वो उस वक्त ये होता था पूरा आटा उसी तरह पीसा जाता था, तो बहुत मेहनत का काम होता था।
बिल्कुल।
तो ज़ाहिर है हमने तरक्की की है आज के ज़माने में, तो अब बड़ी बड़ी मशीनें हैं तो वो अपने आप गेहूं डाला जाता है और वो पैक होके बाहर निकलता है।
एक कहावत यहाँ पे याद आती है, पसीना बहाना।
जी। जी जी।
पसीना बहाना क्या होता था वो शायद इस कहानी से बच्चे समझ पाएंगे और उसको असली जो उसका मतलब है वो भी जान पाएंगे।
जी जी। हाँ हाँ। हाँ।
तो इसको हम इससे भी रिलेट कर सकते हैं कि मेहनत करके किस तरह से एक महिला जो इतने बड़े ख़ानदान से मतलब जिनका ताल्लुक़ था वो कितनी सरल ज़िंदगी जी रही थी।
हम्म। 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 हम्म, जी जी।
तो उससे आप क्या सीख रहे हैं और आज की अगर ज़िंदगी की अगर हम बात करें तो आज हम जिस युग में हैं उससे हमने क्या सीखना चाहिए, यानी बीती हुई ज़िंदगी से और आज के युग को अगर हम रिलेट करें तो हमें क्या सीखना चाहिए, ये भी बच्चों के लिए एक सीख हो सकती है इसके अंदर।
हम्म। हम्म। जी। बिल्कुल। जी बिल्कुल। तो ये बहुत अच्छी सीख है। और आज के ज़माने में अगर हम गौर करें कि अगर किसी के घर का कोई एक शख्स किसी बड़े ओहदे पर पहुंच जाता है, कोई बड़ा काम कर लेता है, तो उसके घर वाले अपने को बहुत ख़ास समझने लगते हैं, वीआईपी समझने लगते हैं।
बिल्कुल।
तो हमें बच्चों को समझना चाहिए कि हम किसी बड़े घर के हों या छोटे घर के हों, लेकिन हमारा काम, हमारे जो नाम होगा, शोहरत होगी, वो इसलिए होगी कि जब हम कुछ बड़ा काम करेंगे।
बिल्कुल।
कि अगर हमारे घर के किसी ने बड़ा कुछ काम किया है तो उससे नहीं होनी चाहिए।
हमारे काम से ही हमारी पहचान है, तो अपना काम अगर हम अच्छा रखेंगे तो हमारी पहचान उसी से बन जाएगी।
बिल्कुल। तो हम्म हम्म जी।
बिल्कुल।
तो अगर आज हम चौदह साल, चौदह सौ साल बाद हम bibi fatima को याद कर रहे हैं तो सिर्फ इसलिए नहीं कि वो पैगंबर की बेटी थी, बल्कि उन्होंने एक मिसाली एग्जाम्पलर जो कहते हैं अंग्रेज़ी में, वो ज़िंदगी गुजारी और किस तरह से वो कि ख़ुद भूखी रह लेते थी, लेकिन अगर कोई सामने आ जाए मांगने वाला तो उसके वो ज़रूर दे देती थी।
सौ साल। बिल्कुल।
तो ये सारी चीज़ें ऐसी हैं इंसानी खूबियाँ कि हम लोग हमेशा याद करते हैं। तो अब कुछ एक्सरसाइज करते हैं, देखते हैं। <coughs> तो आइए देखते हैं, हाँ, इसमें आ, सही लफ्ज़ भरना है।
नीचे दिए हुए लफ्ज़ों से खाली जगहों को पुर कीजिए। अब इसमें चार जुमले हैं, इसमें एक लफ्ज़ छुटा हुआ है, कुछ में दो लफ्ज़ छुटे हैं और वो लफ्ज़ ऊपर लिखे हुए हैं, इन्हीं में से आपको इंतखाब करके यहाँ भरना है। जैसे बेहतरीन, सरदार, मेहनती, फ़ातिमा, औरतों, सहाबियों, इन्हीं से भरना है। तो पहला पढ़ते हैं, bibi fatima नेक, इबादत गुज़ार और बहुत, अब आगे देखिए, मेरा ख्याल है ये मेहनती ख़ातून थी, हाँ, तो ये हो जाएगा। फिर इसके बाद जो दूसरा जुमला है, bibi fatima की ज़िंदगी दुनिया की तमाम के लिए नमूना है। अब यहाँ पर तमाम तो सीधे मतलब समझ में आ रहा है औरतों के लिए, फिर है बेहतरीन नमूना है। हम्म, तो यहाँ पर औरतों और बेहतरीन भर जाएंगे दूसरे जुमले में। फिर तीसरा है, आपने एक मर्तबा फरमाया कि, उसके बाद गैप है जहाँ भरना है, जन्नत की औरतों की, और आखिर में है। तो यहाँ आप बच्चे सोचिए क्या क्या भरना है। और आखिरी जुमला है, उस वक्त आप फिर खाली जगह के साथ बैठे थे। तो ये है, बच्चे खुद से सोच सकते हैं। तो आइए अब देख लेते हैं क्या कहाँ भरना है। तो पहले में था bibi fatima नेक इबादत गुज़ार और बहुत मेहनती ख़ातून थी, तो यहाँ मेहनती हो गया। फिर दूसरा है, बेबी bibi fatima की ज़िंदगी दुनिया की तमाम औरतों के लिए बेहतरीन नमूना है, तो दूसरे में औरतों और बेहतरीन हो गया। फिर तीसरा है, आपने एक मर्तबा फरमाया कि फ़ातिमा जन्नत की औरतों की सरदार हैं। और आखिरी जुमले में है, उस वक्त आप सहाबियों के साथ बैठे थे, तो यहाँ सहाबियों का जिक्र आ गया, उसके मानी हमने पहले सीख लिए। अब ये एक जुमला है, bibi fatima हुजूर की सबसे छोटी बेटी थी, उनकी वालिदा का नाम हज़रत खदीजा था। bibi fatima नेक इबादत गुज़ार और मेहनती ख़ातून थी। वो दिन और रात के ज़्यादातर हिस्सों में अल्लाह ताला की इबादत करती थी। उन्होंने बहुत सादा ज़िंदगी गुजारी। तो आपको मालूम होगा एक यहाँ आया है, कुछ दो तीन हरूफ जो हैं उनकी, वो, उन्होंने ऐसे आए हैं जिन पर एक लाइन खींची हुई। अब यहाँ पर देखना ये कि जब हम किसी को पुकारते हैं, जैसे आपका अनु दीवान जी हैं, हाँ, तो जैसे हमने अनु दीवान ना कह के कहें कि आपने ऐसा कहा, तो आपने जो है उसका जो होता है ये ज़मीर कहलाता है उर्दू में।
हाँ, हिंदी में सर्वनाम बोलते हैं इसको।
जी।
तो उसको सीखना है कि जब किसी के नाम के बजाय आपने, उन्होंने, उनकी, इस तरह के लफ्ज़ आते हैं तो उसको उर्दू में ज़मीर कहते हैं। तो यहाँ पर वही आए हैं। ये देख सकते हैं, ऐसे अल्फाज जो किसी इस्म की जगह इस्तेमाल किए जाते हैं उन्हें ज़मीर कहते हैं। अब यहाँ पर कुछ बच्चों को ज़मीर तलाश करने हैं। फिर यहाँ पर कुछ लफ्ज़ दिए गए हैं, हाँ, इनसे मिलका मिलाकर जुमले बनाने हैं। जैसे एक नेक है तो एक ऐसा कोई जुमला बनाना है जिसमें नेक लफ्ज़ आ जाए। जैसे bibi fatima बहुत नेक औरत थी, सरदार है, सफ़र है, खिदमतगार है, बर्तन और शर्म। तो ये लफ्ज़ हैं, इनको बच्चे ख़ुद से कर सकते हैं, जुमले बनाने हैं। मानी हमने पहले ही बता दिए हैं। फिर ये है नीचे दिए हुए लफ्ज़ों के मुतज़ाद लिखे। मुतज़ाद से मतलब है कि अपोजिट, जो उसके बिल्कुल अगेंस्ट मानी हो, हाँ, विपरीत जो हिंदी में बोलते हैं।
विपरीत हो।
तो छोटी का हो जाएगा आ, बड़ी, नेक का ख़राब, पास का दूर, बेहतरीन का ख़राब, गरीब का अमीर, साफ़ का गंदा, रोना का हंसना, ईमानदारी का बेईमानी। हाँ, तो इस तरह के बहुत सारे अल्फाज हैं।
बेईमानी।
आ, मैं अब आखिरी बात कह के कि ये जो हमने आज पढ़ा है उसको आ, इस्लामी तारीख़ का एक बहुत अहम ख़ातून थी bibi fatima। उनके बारे में जाना, वो मुसलमानों के पैगम्बर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की छोटी बेटी थी। साथ ही हमने ये भी जाना कि एक पैगम्बर की बेटी होने के बावजूद कितनी सादगी से रहती थी और एक आम इंसान की तरह वो घर के सारे काम खुद करती थीं। साथ ही ख़ुद कितनी भी तकलीफ़ या मुसीबत में हों, लेकिन दूसरों की खिदमत में कभी पीछे नहीं हटती थीं। इसके अलावा हमने इस सबक में ये भी सीखा कि अब से तकरीबन 1400 साल पहले की ज़िंदगी कैसी थी, उन लोगों का रहन सहन कैसा था, उस वक्त के घरेलू काम कैसे होते थे, हाथ की चक्की से आटा पीसा जाता था। अब प्रोग्राम के आखिर में बच्चों को मैं एक काम देना चाहूँगा। वो काम ये है कि बच्चे ये मालूम करें अब से तकरीबन 1400 साल पहले हिंदुस्तान में लोग कैसे रहते थे, वो खाते पीते क्या थे, पहनते क्या थे, सफ़र कैसे करते थे वगैरह। यानी 1400 साल पहले कैसे हिंदुस्तान में ज़िंदगी रही होगी उसके बारे में थोड़ा तलाश करें।
बिल्कुल। बिल्कुल, तो आजकल तो गूगल का हेल्प है, गूगल की हेल्प भी ले सकते हैं, अपने टीचर से बात करें, घर में बड़ों से बात करें, तो आपको कुछ कुछ कहानियाँ जो हैं वो मिलेंगी और बहुत कुछ सीखने को मिलेगा।
हम्म। जी जी <laughs> हाँ बिल्कुल। हम्म हम्म।
सर बहुत ही बेहतरीन असाइनमेंट है क्योंकि इस असाइनमेंट से बच्चे खुद से बहुत कुछ सीखेंगे।
जी। हम्म। जी जी जी।
तो आज का सत्र हम यहीं समाप्त करते हैं।
जी बिल्कुल।
तो सर आज बहुत ही बेहतरीन था और हमने बहुत ही अच्छी एक मज़मून सुना और काफ़ी कुछ जानने को मिला, काफ़ी इंटरेस्टिंग था।
हम्म हम्म हम्म। जी।
थैंक यू सो मच आज के सेशन।
शुक्रिया शुक्रिया।
तो लेकिन बच्चों आप कहीं मत जाइएगा, आपके लिए बता दें कि NCERT की 2023-24 की नई टेक्स्ट बुक्स हमारे सभी सेल्स काउंटर पर उपलब्ध हैं, जो कि दिल्ली, गुवाहाटी, अहमदाबाद, कोलकाता और बेंगलुरु में है। ये सभी सेल्स काउंटर जो हैं हमारे रोज़ाना खुले रहेंगे सुबह साढ़े नौ बजे से शाम छः बजे तक। साथ ही साथ गजेटेड हॉलीडेज़ और सैटरडे और संडे को भी यहाँ पे आप किताबें खरीद सकते हैं। किताबों की ऑनलाइन ऑर्डर के लिए आप N C E R T books dot N C E R T dot G O V dot in पर जा सकते हैं। वहाँ पे आप अपना ऑनलाइन ऑर्डर दे सकते हैं और ये सभी बुक्स आपके दरवाजे पर फ्री ऑफ कॉस्ट उपलब्ध रहेंगी। साथ ही आप इसकी सॉफ्ट कॉपी पीडीएफ फॉर्म में डाउनलोड कर सकते हैं, जो आपकी दीक्षा, ई पाठशाला और NCERT वेबसाइट पर अवेलेबल है। और अब बहुत और ऑथराइज डीलर्स के बारे में जानकारी के लिए आप हमारे NCERT की वेबसाइट पर ज़रूर विजिट करें। लेकिन बच्चों आपके लिए अभी यहाँ का सत्र यही समाप्त होता है। अगले सत्र में we will listen to the story of English. The story is the friendly mongoose. Please don't go anywhere, stay tuned to eVidya channels. Thank you so much.